नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का spy tutorial में स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोगों की तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। अभी तक हमने जितना कुछ भी देखा या सीखा वो सब समझ में आ गया होगा। Electric field, charge, potential and electric field के रिलेटेड जितना भी कॉन्सेप्ट था वो सब हमने कवर कर लिया है। आज एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, Capacitor. बहुत सारे बुक में एक अलग चैप्टर से देता है, जो आपकी स्टेट बोर्ड की बुक होती है तो आप वहां से इसको रेफर कर सकते हैं। लेकिन जो आपकी एनसीईआरटी या स्टैंडर्ड बुक है वो electric potential और capacitance को एक ही चैप्टर कंसीडर करती हैं, इसलिए मैं इसको इसी सीरीज में कंटिन्यू करता हूं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए सेशन स्टार्ट करते हैं और समझते हैं Capacitor. देखो यार, Capacitor आप पूरा देखिएगा, आज एकदम बेसिक सा लेक्चर होगा, उसका फंडामेंटल, और आपको फील आ जाएगा। और ऐसा नहीं Capacitor हर किसी ने देखा है। तो चलो शुरू करते हैं। तो ये रहा Capacitor, याद आया इसको देख के? अरे ये तो कंडेंसर है, आप बोलोगे तो आप बचपन से देखते आ रहे हो, कहाँ पे देखे थे? इसका काम क्या होता है हर किसी को याद होगा ना। जब फैन की स्पीड घर में स्लो हो जाती थी तो क्या करते हैं, एक नया कंडेंसर ला के लगा देते हैं। या हम लोग छोटे थे तो क्या करते थे, इसी पे एक और कंडेंसर लगा के सीरीज में कर देते थे। कभी-कभी आपने मोटर में देखा होगा, यहाँ भी एक जो व्हाइट कलर के लगे रहते हैं, इसी को, इसी कंडेंसर को अपने फिजिक्स के टर्म में Capacitor बोलते हैं। तो यहाँ पे जो डायग्राम वन है, आप देखो ये Capacitor है। इसका काम क्या होता है, क्यों ये लगता है, एनर्जी कैसे स्टोर करती है, इन्हीं सबको हम पूरा जो आगे आने वाले आठ से नौ लेक्चर हैं Capacitor के, सारी चीज को डिस्कस करने वाले हैं। और देखना आपको एकदम पूरा समझ में आ जाएगा। आप सभी ने तो ये देखा होगा, किया होगा, लेकिन कभी इसके पीछे की लॉजिक नहीं समझे होंगे कि इसको हम क्यों लगाते हैं। तो चलिए समझते हैं। जैसा देखो Capacitor है, इस पे सारा पैरामीटर्स लिखा हुआ है। इधर एक मोटर है, इधर एक फैन है। यहाँ आप देखो व्हाइट कलर का जो है हमारा Capacitor है। तो यार देखो Capacitor हम इसलिए लगाते हैं कि कोई चीज, जैसे हमारी ये मोटर है, अभी स्टार्ट करना है इसे, अभी ये क्या है, स्टॉप है। तो आप मुझे बताओ कि कोई चीज चलाने में जब फर्स्ट टाइम हम स्टार्ट करते हैं तब टाइम, तब मेहनत ज्यादा लगती है, या एक बार चल रही है केवल उसको चलाना है तब मेहनत ज्यादा लगती है? बोलो। अरे अगर कोई चीज हमें स्टार्ट करनी है उसमें सबसे ज्यादा मेहनत लगता है। एक बार चीजें चल रही हैं उस पे एक कांस्टेंट एनर्जी देते रहो, वो तो चलती ही रहती है। जैसे फ्रिक्शन में हमने देखा था, रोलर होता था, उसको जब फर्स्ट टाइम हम ढकेलते थे तो बहुत ज्यादा फोर्स लगता था। इसके बाद जब एक बार वो मूव करना चालू कर दिया, उस हिसाब से फोर्स लगाते रहो, वो अपना चलना जारी रखेगा। इसी तरह जो इलेक्ट्रिक डिवाइसेस होती हैं, इनमें एक मोटर लगा रहता है, वो सब कौन सा मोटर है वो सब हम आगे देखेंगे। अभी केवल इतना समझिए कि ये सब मोटर रहते हैं, इनको स्टार्ट करने के लिए एक हाई करंट की रिक्वायरमेंट होती है।
और जो आपके घरों में या मोटरों में सब करंट आता है, कभी आप देख के बताना कितना, वो बहुत, वो इसको स्टार्ट करने के लिए सफिशियंट नहीं होता। एक बार जब स्टार्ट हो गए, उसको आप प्रोड्यूस करोगे ना, उसको फ्लो कराओगे तो कंटिन्यू चलती रहेगी। तो पहली बार उसको जब रेस्ट में है, वहां से स्टार्ट करने के लिए इतनी एनर्जी हम कहां से लाए, तो वहां से एक डिवाइस का जन्म हुआ जिसको नाम दिया गया Capacitor, और हम लोग देसी भाषा में कंडेंसर कहते हैं। तो जब इन सबको स्टार्ट करना रहता है, ये तुरंत एकदम माइक्रो सेकेंड में एकदम हाई करंट प्रोड्यूस करेगा, ये मोटर स्टार्ट हो गई, फिर ये अपना काम बंद कर देगा, फिर जो आपके घरों में बिजली ये सब आ रही है उससे कंटिन्यू चलता रहेगा। इसका यही काम होता है, बस क्विक जब स्टार्ट करना है, एक लार्ज अमाउंट का करंट सप्लाई करना, ये होता है Capacitor. ठीक है, तो यहाँ पे क्या इसका मीनिंग है मैं लिख रहा हूं, समझ में आया कि नहीं? फिर देखो आज का एकदम बेसिक है, अच्छे से समझिए। ये क्या है हमारा, कोई ऐसी एक इलेक्ट्रिक डिवाइस, एकदम हम देसी भाषा में अपना यूज करने वाले हैं, ठीक है। सम इलेक्ट्रिक डिवाइस रिक्वायर्ड, क्या होता है, रिक्वायर्ड वेरी हाई करंट। आप कभी मोटरों पे देखना कितना करंट लिखा रहता है, रिक्वायर्ड वेरी हाई करंट, यहाँ नीचे लिखूं आपको नहीं दिख रहा होगा, वेरी हाई करंट अप्रॉक्स कितना, 100-200 एम्पियर थोड़ी होता है यार, उतने में तो आपका ब्लास्ट कर जाए। वेरी हाई करंट मतलब 25 से 30 एम्पियर, 25 से 50 एम्पियर, ये सब हाई करंट की कैटेगरी में आ जाते हैं। नहीं तो 5 एम्पियर, 10 एम्पियर ये भी बहुत हाई होता है, 2.5, 3 एम्पियर, इतने पे डिवाइसेस मैक्सिमम चलती हैं। फैन चलता है आप देखना 5 एम्पियर या 10 एम्पियर, उसके साथ एक बुकलेट नहीं आता, वहां पे लिखा रहता है। तो जो हमारा हाई करंट है इसकी रेंज क्या हम ले लेते हैं, मान ये 25 एम्पियर से 50 एम्पियर के आसपास जो होती है। तो इसको स्टार्ट करने के लिए अब हमारा जो करंट है वो तो 5 एम्पियर 8 एम्पियर ऐसे आ रहा है, तो सफिशियंट नहीं होता, उसको स्टार्ट करने के लिए हम Capacitor लगाते हैं टू स्टार्ट देम। बोलो ये समझ में आया कि नहीं? एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स आप देख रहे हो, अगर ये मोटर में Capacitor ना होता, इसको स्टार्ट करने में बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होती, बहुत हाई करंट प्रोड्यूस करना होता, लेकिन यही ब्यूटी है Capacitor की, ये तुरंत प्रोड्यूस करके बंद हो जाएगा। फैन को भी स्टार्ट करना है, Capacitor बोलेगा अच्छा तुमको लार्ज करंट चाहिए, कोई नहीं हम यहाँ हैं, हम दे देते हैं, वो तुरंत स्टार्ट हो जाएगा, फिर वो अपना हटा देगा, फिर जो कांस्टेंट करंट आ रहा है उससे चलता रहेगा। बोलो Capacitor की फील आई कि नहीं? ये इसका जनरल डेफिनेशन है, अभी जो बुक के डेफिनेशन है उसको हम लिखते हैं। समझ में आया ना, कंडेंसर या Capacitor? ठीक है, तो चलो अब Capacitor का हम डेफिनेशन लिखते हैं, इसका काम क्या है। अब ये तो देखो, अगर एनर्जी ये दे रहा है, कहीं ना कहीं से ये भी तो एनर्जी दे रहा होगा। चार्ज होता है, कैसे चार्ज होता है, आप कभी देखो Capacitor आप लेना दोनों को, ठीक है, ये Capacitor, ये दोनों प्लग आप देख रहे हो जो यहाँ वायर निकले हैं, इसको आप बोर्ड में आप डालना, जैसे डाल के निकालोगे चार्ज हो जाएगा, दोनों तार को आपस में टच कराना, छटाक से कितना तेज चिंगारी <laughs> आएगी। हर किसी ने इसको एक्सपीरियंस किया होगा, तो उतने में ही अपना चार्ज हो जाता है फुल स्टोर। कितना चार्ज है वो सब हम आगे मैथमेटिकल टर्म में देखेंगे। अभी जस्ट मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि इसका क्या यूज है, कैसे चार्जिंग ये सब होती है। तो जब ये चार्ज हो गया तो ये क्या करेगा, ये इनो एनर्जी स्टोर करेगा। कौन सी एनर्जी? इलेक्ट्रिकल एनर्जी। जो हमारी Capacitor है ये हमारी जनरली क्या करती है, स्टोर्स इलेक्ट्रिकल एनर्जी। अब जब ये एनर्जी स्टोर कर ली, इसको देगी कब? Stores electrical energy. अब ये तब प्रोड्यूस करेगी जब इसको जरूरत होगा मोटर को कि उसको करंट कम होने लगेगा स्टार्ट होने के लिए, तुरंत ये सप्लाई करेगी। और कब? एक ही बार सप्लाई करेगी, चार्ज हो गया, एक बार स्टार्ट करके हट जाएगी, फिर से इसको चार्ज करना होगा, ठीक है। Supply it at once required, ठीक है। और ये कब आता है? एकदम सडनली, अचानक से एकदम देगा, माइक्रो सेकंड आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। देखो ना, आप स्विच दबाओ तुरंत फैन घूमने लगता है। ये सब कैसे होता है? अभी चार्ज इन मोशन आएगा ना, वहां पे हम पूरा डिटेल में सारी चीजें देखने वाले हैं। कैसा Capacitor होता है आपने देखा, ये, ये कैसे कुछ सिलेंड्रिकल डिवाइस होती है कि नहीं। यहाँ पे देखो हमने बनाया है इसको, यहाँ पे टू डी में आपको बना दें, कुछ इस तरीके से एक डिवाइस होती है, इस पे ऊपर कुछ तार ऐसे निकले रहते हैं, इसी को हम क्या बोलते हैं, कंडेंसर और Capacitor, ठीक है। कंडेंसर हम जनरली यूज करते हैं और समझ नहीं पाते, वही होता है हमारा Capacitor. बोलो समझ में आया कि नहीं? ये हुआ हमारा जनरल टर्म, ठीक, ये हुआ हमारा जनरल टर्म। अब हमें क्या इसकी जो स्टैंडर्ड डेफिनेशन है उसको मैं यहाँ पे लिखने वाला हूं। इसकी स्टैंडर्ड डेफिनेशन क्या है, यहाँ पे लिख रहा हूं। ये हमारा क्या है, एक कंडक्टर है जो चार्ज को स्टोर करता है, जब जरूरत होती है उसको दे देता है। बोलो फील आया कि नहीं Capacitor का? अब समझ गए ना? अगर आपसे कोई पूछेगा आप उसको एक्सप्लेन कर दोगे कि नहीं ये लगता क्यों है। आप स्टार्टर कहीं भी दिखे हुआ है जो कंडेंसर, तुरंत आप उसको क्या बोलोगे, Capacitor. क्या काम है, क्यों रिक्वायर्ड है, समझ में आया कि नहीं? कंडक्टर, स्विच, आप उसको आसानी से एक्सप्लेन कर सकते हो। देखो यार, मेरा मेन मोटो है आपको कॉन्सेप्ट सिखाना है, तो मैं एक लाइन में लिख देता, लेकिन आपको फील ही नहीं आएगी। ये सारी चीजें मैं इसलिए आपको करा रहा हूं कि आपको फील आ जाए कि हो क्या रहा है। हम जो भी देखो ऐसा नहीं है फिजिक्स में आपको कुछ भी सिखाया जा रहा है, जो भी सिखाया जा रहा है उसके पीछे एक लॉजिक है। कल आप लोग इंजीनियर ये सब बनोगे तो यहाँ पे ये सब बहुत ही रिक्वायर्ड होगी कि कितना लगाएं, कितना करंट चाहिए, कितना वोल्ट चाहिए, ये सब के लिए सारी चीजें आपके दैनिक जीवन में चारों तरफ फिजिक्स है। आप उसको देखिए, अपने कॉन्सेप्ट से जोड़िए, देखिए फिजिक्स में आपको मजा आने लगेगा। तो ये हुआ Capacitor की बेसिक सी डेफिनेशन। अब Capacitor आ गया, इसके बाद इसमें एक टर्म आता है capacitance. सर ये क्या है? अरे यार capacitance, आपने इस क्लास टेंथ में रेजिस्टेंस देखा था कि नहीं? देखा होगा ना, रेजिस्टेंस प्रतिरोध।
अरे याद आया, R equal to V by I, Ohm's law. वो रेजिस्टेंस क्या होता था, एक मटेरियल की प्रॉपर्टी होती थी, मानो एल्युमिनियम वायर है उसका इतना रेजिस्टेंस है तो उतना रहता था। ऐसे आप जब मैग्नेट पढ़ेंगे वहां इंडक्टेंस, रिलक्टेंस, अलग अलग चीजें आएंगी। ऐसे ही Capacitor में क्या है हमारा capacitance, तो इसकी मैं डेफिनेशन लिखता हूं फिर आपको एक्सप्लेन करेंगे, अच्छे से फील आएगी। तो जो हमारा capacitance है, देखो Capacitor से capacitance बना है, मतलब कैपेसिटी, किसकी कैपेसिटी, चार्ज को स्टोर करने की कैपेसिटी, ठीक है कि नहीं। और चार्ज स्टोर हम क्या बोलते हैं, electrical energy, ability to hold, एकदम अपना देसी लैंग्वेज में डेफिनेशन लिख रहे हैं। एबिलिटी टू होल्ड, किसको होल्ड करेगी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी, जो आई उसी को तो होल्ड करेगी। इलेक्ट्रिकल एनर्जी और electric charge, आप जो चाहो उसको बोल दो। Electric charge आपका क्या होगा, प्लस भी होगा माइनस भी होगा, भूल तो नहीं गए ना। Electrical charge without running high voltage सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो आपको तो पता है कि जब हम चार्ज इंक्रीज करेंगे तो हमारा, देखो बुक में यहीं तक लिखा रहता है, ये चीज को स्किप कर देता है। तो जो ये चार्ज को स्टोर करेगा ना, अब देखो यार आपको हाई चार्ज चाहिए तभी तो हाई करंट आएगा। अब अगर करंट आ रहा है तो आपका क्या potential नहीं इंक्रीज होगा, V equal to K Q by R होगा कि नहीं। तो एक capacitance, Capacitor ऐसी डिवाइस है कि हम इस पे बहुत ज्यादा चार्ज स्टोर करते हैं और वोल्टेज में बहुत ही कम चेंजेस आते हैं without running high potential. Potential मतलब आपका जो क्या है, एनर्जी, potential एनर्जी या वोल्टेज बोल लो, वही तो है ना। तो जो हमारा capacitance है ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी या electric charge को स्टोर करता है बिना potential को इंक्रीज किए हुए, बहुत माइनर सा इंक्रीज होता है। अभी ये सब आगे आप पेशेंस रखिए, पूरी चीजें खुलेंगी। अभी तो धीरे धीरे कहानी एक दूसरे की खुल रही है, फिर लास्ट में सबको हम इंटर रिलेट करेंगे। बोलो मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो यार लाइक तो कर दो कम से कम। तो चलो हम समझते हैं, कोई भी शेप का एक हम ऑब्जेक्ट ले लेते हैं, Capacitor है तो ठीक है भैया, हम एक, एक कोई भी शेप एक ले लेते हैं। अब इस पे हम एक चार्ज दे देते हैं क्यू, मान लेते हैं इस पे एक प्लस चार्ज है हमारा क्यू। अगर एक कंडक्टर है, कंडक्टर है तो चार्ज हमारा कहाँ पे जाएगा, चार्ज हमेशा इसके सरफेस पे जाएगा। Electric potential, इलेक्ट्रिक फील्ड सब में सब आपको बता दिए हैं ऑलरेडी। अगर ये हमारा कोई एक कंडक्टर है जिसपे चार्ज क्यू है, अगर चार्ज क्यू है, अभी इसका potential कितना है मान लेते हैं V है, ठीक। तो जब इस पे हम और चार्ज इंक्रीज करेंगे, क्योंकि हमारा Capacitor है, हमें ज्यादा चार्ज चाहिए ना स्टोर करने के लिए। देखो अगर ये हमें फैन स्टार्ट करना है, हमारी सप्लाई पांच एम्पियर दस एम्पियर तक आ रही है जो मेन पे चलना है, लेकिन इसको स्टार्ट करने के लिए बीस से पच्चीस एम्पियर चाहिए, तो हमारा कौन देगा, Capacitor देगा। Capacitor पे चार्ज तो स्टोर करोगे, लेकिन अगर potential ज्यादा हो गया वो भी अच्छी बात नहीं है। तो इसी टर्म को capacitance दिया गया। जब इस पे हम चार्ज स्टोर कराएंगे, बोलो आप, एक मिनट इसको कलर चेंज करते हैं। जब इस पे हम और ज्यादा चार्ज स्टोर कराएँगे, मतलब जब हम Q इंक्रीज करेंगे, आप बोलो अगर हम इस पे और ज्यादा चार्ज इस कंडक्टर पर इंक्रीज करेंगे तो हमारा potential क्या होगा, potential भी हमारा इंक्रीज होगा कि नहीं। तो जिस रेशियो में हम चार्ज इंक्रीज करेंगे उसी रेशियो में हमारा वोल्टेज जाएगा कि नहीं। तो जब प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट हम हटाएँगे, एक हमारा नए टर्म का आविष्कार हो रहा है, जन्म हो रहा है, जिनको C आता है, और यही C है हमारा क्या, यही है capacitance. पूरे टर्म में जो C चलने वाला है यही चलेगा। C इक्वल टू यहाँ से हम निकाल लेंगे, क्या निकल के आएगा, Q by V। ये पता है ना प्रोपोर्शनलिटी हटता है, राइट और लेफ्ट की वैल्यू इक्वल करने के लिए हम एक कांस्टेंट लाते हैं जिससे मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारी बराबर होती है। तो ये हमारा निकल के आया capacitance का फार्मूला। C हमारा क्या है, यहाँ पे लिख देते हैं C है हमारा capacitance, Q क्या है, जो इस पे चार्ज है। यहाँ पे भी इसकी जनरल मीनिंग हम आगे समझेंगे। तो यहाँ से capacitance equal to charge by potential लिख सकते हो कि नहीं, भी यहाँ हमारा potential है, लिख देता हूं आपको, <laughs> नहीं तो बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे, वेलोसिटी ना समझ लो यार, ये भी potential है अपना, और Q क्या है हमारा चार्ज है। तो capacitance इक्वल टू हमारा निकल के आया है क्या, चार्ज बाय potential. इसकी एक और ब्यूटी आपको बताएं, ये एक मटेरियल की एबिलिटी है कि एक लिमिट तक इतना होल्ड करेगा, कौन सा चूज करें कैसे। तो जो हमारा C है आपको दिखने में लग रहा है कि Q और V पे डिपेंडेंट करता है, ये Q और V पे डिपेंडेंट नहीं करता, यही तो इसकी खासियत है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूं जो C है हमारा, ये एग्जाम में कई बार पूछा है, जो हमारा C है ये इंडिपेंडेंट है किस पे, Q और V पे। बोलो समझ में आया कि नहीं। तो ये डिपेंडेंट किस पे करेगा, independent of Q and V, ठीक है, ये समझ में आया कि नहीं। तो ये डिपेंड किस पे कर रहा है उसको देखते हैं, किस पे किस पे डिपेंड करेगा आप मुझे बताओ, खुद वीडियो को पॉज करके सोचो थोड़ा। देखो यार C equal to Q by V, एक तो हमें ये डिपेंड करेगा यार ये इसका शेप क्या है, साइज क्या है, क्योंकि शेप साइज अगर हम चेंज करेंगे तो चार्ज भी जो इसके सरफेस पे है चेंज होगा कि नहीं, बिल्कुल चेंज होगा। ये हमारा कंडक्टर है, यहाँ पे मैं लिख देता हूं, नहीं तो आप सोचोगे है क्या, ये हमारा कंडक्टर है, ठीक। तो जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है किस पे डिपेंड करेगा, size and shape of the conductor. जो हमारा capacitance है, size and shape of the conductor, इस पे डिपेंड करेगा। और क्या करेगा बोलो आप। अरे यार हमने electric potential ये सब इतना सारी चीजें ऑलरेडी एनालिसिस किया है। इसके सराउंडिंग में मीडियम क्या है, इसके चारों तरफ क्या मीडियम है, एयर में रखे हो, वाटर में रखे हो, या किसी ऑयल या केमिकल में रखे हो, है कि नहीं? तो ये अलग अलग डिपेंड आएगी कि नहीं वैल्यू। तो जो परमिटिविटी होती है नेचर मटेरियल, किसके नेचर कैसा, नेचर आर परमिटिविटी जो हम बोलते थे, याद आया एप्सिलॉन और एप्सिलॉन not हम कब लेते थे, एयर या वैक्यूम के लिए, जो हमारा स्टैंडर्ड है। रिलेटिव परमिटिविटी भूल गए क्या? <laughs> एक बार जाके देख लीजिए। Permittivity of the surrounding medium, इसके चारों तरफ जो मीडियम है उसकी परमिटिविटी क्या है, ये सब एग्जाम में पूछे गए हैं, अच्छे से समझ लीजिए। और आज का लेक्चर एकदम बेसिक है, पेशेंस के साथ देखिए, थ्योरी पार्ट है, इसके बाद आपका सारा न्यूमेरिकल पार्ट ही चलेगा मैथमेटिकल फॉर्म में। और किस पे डिपेंड करेगा ये, अगर हम इसके अगल बगल कोई एक दूसरा कंडक्टर रख दें और उस पर चार्ज डिफरेंस करें, अगर यहाँ पे सपोज मैं एक और कंडक्टर रख देता हूँ, इस पे माइनस चार्ज कर देता हूँ, तो इन दोनों के बीच potential डिफरेंस होगा, जिससे ये भी charge, method of charging polarisation के कारण कैसे होता था याद है कि नहीं, एक दूसरे से दूरी पे रखते थे फिर भी बॉडी चार्ज हो जाती थी, वो सब यहाँ पे वही कॉन्सेप्ट यूज होने वाला है। तो अगर इसके प्रेजेंस में कोई हमारा और चार्ज है या कोई और कंडक्टर है तो इस पे भी ये हमारी capacitance डिपेंड करेगी। Presence of, presence of the other conductors, वो जो समझ में आ रहा है कि नहीं, अच्छा लग रहा है आज एकदम सारा चीज आप Capacitor के बारे में आप जान जाओगे। इसके बाद तो सीरीज, पैरेलल, एनर्जी और ये सब लेके चलेंगे, कॉन्सेप्ट यहीं से सारे डेवलप होंगे। Conductor is in its neighbourhood, इसके अगल बगल या इसके पड़ोसी में कौन से लोग बैठे हैं उस पर भी ये डिपेंड करेगा, ठीक है, एंड इट्स नेबरहुड। चलो ये तो रहा हमारा किस पे डिपेंड करेगा, किस पे इनडिपेंड करेगा। तो सी हमारा क्यू और वी पे डिपेंड नहीं करता है, इन सब चीजों पे डिपेंड करता है। अब यार जैसे ही कोई नई टर्म इंट्रोड्यूस होती है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, उसकी यूनिट क्या है और डायमेंशंस क्या है उसको चेक करते हैं। चलो इसको भी देखते हैं, किसकी यूनिट, capacitance सी की। तो हमारी जो सी की यूनिट है वो क्या आएगी, जो हमारा सी इक्वल टू निकल के आया है क्यू बाई we. Q की यूनिट क्या होती है बोलो, क्यू की यूनिट कूलाम होती है ना जी, तो इसकी यूनिट कूलाम्स होती है और वी की यूनिट potential की होती है वोल्ट, या इसी को हम कैपिटल सी बाई we ऐसे लिखते हैं कि नहीं। तो यहाँ पे इसकी खोज फैराड जी ने किया था, तो उनके सम्मान में एक यूनिट का नाम दिया गया। क्या बोला गया कि फैराड जी आपने इतनी मेहनत करके खोजा है, तो चलिए ये तो इसकी एसआई यूनिट हुई। तो इन्होंने बोला कि हम Capacitor की यूनिट को बेसिकली फैराड जी के नाम पे दे देते हैं। तो जो एक फैराड होती है इसकी यूनिट एक फैरेड इक्वल टू हमारा होता है one coulomb by one volt, ठीक है। ये हमारा क्या है, फैराड, इसकी यूनिट। अगर कोई पूछे तो ये हमारा क्या है, C equal to Q by V। इसका देखो ये C capacitance मत समझना, ये कूलाम है, कूलाम वाला C है, कैपिटल से लिखते हैं उसको, कंफ्यूज तो नहीं होगे। तो ये रही इसकी यूनिट, या तो फैरेड होगी या कूलाम पर वोल्ट। अब फैरेड बहुत ही लार्ज यूनिट होती है, एक फैरेड के लिए आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि कितना। तो इसका बेसिकली जो स्मॉलर यूनिट है, फैरेड बहुत लार्ज यूनिट है, स्मॉलर आप बेसिकली देखोगे कंडेंसर में माइक्रो में लिखा रहता है, माइक्रो फैरेड या आपका क्या होगा पिको फैरेड, यही सब आपके होंगे, या नैनो फैरेड, जो भी टेन की पावर सिक्स ये सब मल्टीप्लाई करते जाएगा, आपको समझ में आती जाएगी। तो आप बताओ एक माइक्रो फैरेड में कितना फैरेड, एक माइक्रो फैरेड में हमारा कितना होगा, टेन की पावर माइनस सिक्स फैरेड। बोलो ये समझ में आया कि नहीं? I hope आपको यूनिट समझ में आ गई होंगी। अब अगला इसका डायमेंशंस, और आपको सुन के यकीन नहीं होगा, इसका डायमेंशंस ना दो से तीन बार JEE और JEE एडवांस में पूछा था और NEET में दो तीन बार पूछ चुका है, अलग अलग तरीके से इसका यूज करके। तो ये डायमेंशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं करवा रहा हूं और आप समझिए। तो जो इसका डायमेंशंस है उसको हम लिखते हैं। क्लास इलेवन याद है कि भूल गए यूनिट एंड डायमेंशंस? तो हम वन फैरेड इक्वल टू क्या लिखेंगे बोलो, वन फैरेड इक्वल टू एक कूलाम चार्ज है डिवाइडेड बाई वन वोल्ट, मतलब एक कूलाम चार्ज को स्टोर करने के लिए अभी एक वोल्ट हमें जरूरत है, उसको हम वन फैरेड बोलते हैं, ठीक। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, कूलाम को वन कूलाम, ये वोल्ट हमारा क्या है, ये तो एक तरीके से वर्क डन है कि नहीं। अरे यार potential क्या होता था, हम इन्फिनाइट से चार्ज को लेके आते थे और उससे डिवाइड करते थे, तो जो काम किया जाता था डिवाइडेड बाई वो चार्ज, वही तो हमारा potential का डेफिनेशन था। और इसका वर्क की यूनिट क्या होगी, जूलाम, सॉरी जूल होगी कि नहीं <laughs> जूल, ठीक, जूल पर कूलाम ये होता था, मैंने ऑलरेडी आपको potential में दिखाया है। जब इसको हम और सिंप्लीफाई करेंगे, ये हमारा निकल के आएगा सी स्क्वायर बाई जे। बोलो यहाँ तक कुछ भी डाउट? ये सी क्या है, कूलाम वाला है, चार्ज की यूनिट, ठीक है। इसको capacitance मत समझना, मैं बार बार आपको बता रहा हूं। अब चलो इसके हम यूनिट लिखते हैं। कूलाम का चार्ज की यूनिट क्या होती है बोलो? अगर हमारा जो ये चार्ज होता था क्यू, इसकी यूनिट ए इंटू टी होता था कि नहीं, यही होता था ना, तो इसी को हम यहाँ पे यूज करते हैं। अगर टाइम है, अरे यार चार्ज की यूनिट एम्पियर इंटू सेकेंड आती थी, है कि नहीं। इसका क्या है, ये स्क्वायर है, ये क्या है यहाँ पे हमारा एम्पियर सेकेंड। और नीचे जूल की क्या यूनिट होती थी, जूल की यूनिट होती थी न्यूटन मीटर। अगर इसको मैं वन वन देके लिखूं, बोलो कोई डाउट? कोई डाउट नहीं। अब चलो न्यूटन किसका फोर्स और वो सब का हम लिखते हैं एम ए। अगर याद नहीं है तो कैसे जाएंगे वो मैं आपको सिखा रहा हूं। एम्पियर ऐसे ही लिखा जाएगा, ए स्क्वायर सेकेंड की यूनिट टाइम टी स्क्वायर। अब न्यूटन, न्यूटन क्या होता था, force, F equal to M A. M क्या है हमारा मास, मास को मेजर करने का फंडामेंटल एम से, Into mass into acceleration. Acceleration की क्या होती थी? L T minus two, ये तो हुआ न्यूटन का, इंटू हमारा और क्या है, ये ऑलरेडी एक मीटर है, इसको मेजर करने के लिए फंडामेंटल अपनी कौन सी आती थी? लेंथ। इसी को अब हमें एडजस्ट करना है और देखते हैं कि हमारी वैल्यू क्या निकल के आएगी। तो इसको हम ऊपर ले जाते हैं, एम के पावर नीचे वन है ना, तो ऊपर आएगा एम के पावर माइनस वन। बोलो अब अगला टर्म आता है एल, नीचे एल और एल, ये क्या हो जाएगा? एल स्क्वायर होगा कि नहीं, और ऊपर जाएगा बोलो क्या होगा? बोलो एल स्क्वायर ऊपर जाएगा एल के पावर माइनस टू। अब टी का देखते हैं, टी के पावर नीचे माइनस टू है और ऊपर टी के पावर प्लस टू, दोनों जाके ऊपर क्या होंगे? ऐड हो जाएँगे, T square into ampere A का स्क्वायर। ये हुआ हमारा क्या, जो हमारा डायमेंशन था capacitance का, उसका ए हुआ हमारा डायमेंशनल फार्मूला। और यही फार्मूला एक बार JEE एडवांस में पूछा और NEET में भी दो से तीन बार पूछ लिया है। अगर आपसे पूछेगा निकाल लोगे कि नहीं, और डिटेल में देखना है क्लास इलेवन का प्ले लिस्ट में जाइए, वहां मैंने सारी चीजों को एकदम डिटेल में एक एक करके बताया है, आपको सारी चीज समझ में आ जाएगी। अब चलो यार, कब से हम capacitance capacitance किए ही जा रहे हैं। आप बोलोगे सर उसका मतलब क्या है वो तो बता दो। चलो हम समझ गए कि आप पंखे में लगाते हो, मोटर में लगाते हो स्टार्ट करने के लिए, वो समझ गए। जनरल भाषा में हम क्या समझें, तो चलो वही समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू, आपको फील आ जाएगा। अगर हम बोले कि कोई हमारा Capacitor है, उसका यूनिट है पांच फैरेड, आप क्या इसका समझे बोलो। अगर इसको हम और एक्सपेंड करें, फैरेड को हम क्या लिखते हैं? कूलाम पर वोल्ट, पांच कूलाम पर वोल्ट। अब आप मुझे बताओ इसका क्या मतलब हुआ? इसका तो हुआ यार, अगर हमें एक वोल्ट चाहिए, हमें कितना चार्ज देना होगा? पांच कूलाम, है कि नहीं? देखो अगर इसका क्या मतलब है, पांच कूलाम चाहिए कितना इंक्रीज करने के लिए? एक वोल्ट। अगर हम दस कूलाम चार्ज लगाएंगे तो इसका potential कितना इंक्रीज होगा? दो वोल्ट, यही होगा ना। अगर पंद्रह कूलाम डालेंगे तो तीन, मतलब एक वोल्ट हम जब इतना चार्ज डालेंगे तब चाहिए होगा। तो बोलो क्या हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? हमारा यही ऑब्जेक्टिव है कि हम ज्यादा से ज्यादा चार्ज स्टोर कर सके और हमारा potential कम से कम रहे। क्यों? क्योंकि potential डिफरेंस होगा, वहां एनर्जी को एक अलग कॉन्सेप्ट हो, सब अभी आगे हम डिस्कस करेंगे। यहाँ यही समझिए हमारा जो Capacitor का मेन ऑब्जेक्टिव है, हाई चार्ज स्टोर कर सकें बिना potential को हम डिस्टर्ब किए हुए। ट्राई यही रहती है कि potential ज्यादा इंक्रीज ना होने पाए। तो इसका यही मतलब है कि अगर हम पांच कूलाम चार्ज देंगे तो एक वोल्ट हमारा इंक्रीज होगा। इसी तरह अगर हम एग्जाम्पल बोलो, एग्जाम्पल लेते हैं C equal to two farad, इसका क्या मतलब हुआ कि हम टू कूलाम चार्ज ही चाहिए, एक वोल्ट यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। बोलो इन दोनों में कौन सा Capacitor अच्छा है, आप क्या बोलोगे? बोलो हमें।
हमारा ऑब्जेक्टिव है कि चार्ज ज्यादा से ज्यादा स्टोर करें और वोल्टेज कम से कम हो, है कि नहीं, वोल्टेज कम से कम इंक्रीज हो। तो यहाँ यार अगर हम एक वोल्ट इंक्रीज करेंगे तो हमें चार्ज कितना हम स्टोर कर सकते हैं, पाँच वोल्ट। देखो ना, वन वोल्ट के लिए हमें कितना चाहिए होता है चार्ज, पाँच कूलाम ले रहे हैं। यहाँ वन वोल्ट के लिए हमारा दो कूलाम ही में हमारा तुरंत वोल्टेज इंक्रीज हो जाएगा। तो इसके कंपेरिजन में हमारा कौन सा Capacitor अच्छा है, ए वाला। क्यों? क्योंकि potential हमारा ज्यादा चेंजेस नहीं हो रही है, उसमें हम चार्ज ज्यादा स्टोर कर पा रहे हैं। समझ में आया कि नहीं capacitance का मतलब क्या है? capacitance यही है कि हम कितना चार्ज स्टोर कर सकते हैं कम से कम potential रखते हुए। समझ में आया कि नहीं? C equal to Q by V. I hope अब तक 25 मिनट्स में वही चीजें डिस्कस कर रहा हूं, अब आपको एकदम क्लियरिटी आ गई होगी। तो ये रहा Capacitor का बेसिक सी बात है, capacitance सब आ गया। इसके बाद यार साइंटिस्ट लोगों ने Capacitor बनाना चालू किया। सबसे पहले उन्होंने स्फीयर के लिए electric potential ये सब चीजें पढ़ा था, तो उन्होंने बोला कि चलो हम spherical capacitor बनाते हैं। फिर उसके कुछ डिसएडवांटेज हुए, फिर हमारा आया पैरेलल प्लेट, और ऐसे डिफरेंट डिफरेंट Capacitor आते चले गए। तो चलो हम एक एक करके समझते हैं। बोलो अभी तक कुछ भी डाउट? अभी तक जो था वो पूरा फंडामेंटल था, कुछ भी नहीं था, उसी का आगे हम पूरा यूज करने वाले हैं। अगर नहीं समझ में आया है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखें, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलो हम पहला टाइप का लेते हैं spherical capacitor आर कंडक्टर। अगर कोई हमारा spherical capacitor का मतलब क्या है, ज्यादा से ज्यादा चार्ज स्टोर कर सके कम से कम potential इंक्रीज करके, ठीक है। तो चलो हम समझते हैं कितना चार्ज स्टोर करेंगे, ये सब सारी चीजें। ये है हमारा एक स्फीयर, ठीक। इस स्फीयर पे हम एक certain amount of charge store कर देते हैं, मान लेते हैं क्यू। और ये अगर हमारा कंडक्टर है तो चार्ज कहाँ पे जाएगा, charge resides on its surface. याद आया कि भूल गए? Electric field and electric potential, वहां पे सारी चीजें डिटेल में डिस्कस हुई है। Potential इसके आउटसाइड क्या होगा, इसके इनर साइड क्या होगा, उन्हीं सब का हम यूज करने वाले हैं। देखो लिख लोगे कि नहीं, ये हमारा एक मान लेट ऐसे बुक में होता है ना, let a spherical which store charge Q and radius R, तो बोलो वो सब लिखने की जरूरत है कि लिख लोगे, वो सब यार अननेसेसरी टाइम जाएगा, इसलिए मैं यहाँ पे सारी चीजें आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। इसका रेडियस are है। अब आपको निकालना है कि इस स्फीयर का capacitance कितना होगा। बोलो आप कैसे निकालोगे? तो हमारे दिमाग में आया अच्छा हमसे capacitance पूछा है, तुरंत capacitance को हम सी से लिखते हैं, C equal to Q by V. Q है हमारा चार्ज कितना वो स्टोर कर रहा है और कितना potential है। तो यहाँ पे तो चार्ज क्यू कर रहा है, कहाँ पे, इसके सरफेस पे। Potential कितना है, हमें कहाँ चाहिए potential, इसके सरफेस पे कहीं भी हम मान लेते हैं इसके सरफेस पे potential है भी। तो आप मुझे बताओ एक क्यू के कारण इसके सरफेस पे potential कितना होगा, Hollow sphere, solid conducting sphere, याद है कि भूल गए potential? ये हमारा आता था के इंटू उसके सरफेस पे चार्ज कितना है, K Q divided by R. इसका रेडियस है सरफेस और इससे बाहर जाता था तो सेंटर से हम जितना दूर गए हैं, और इसके अंदर ये potential पूरा कांस्टेंट रहती थी। ये सारी चीजें डिस्कस हो गए हैं, बोलो याद आया कि नहीं? I hope आपको ये चीजें याद आ गई होंगी। अब हम क्या करते हैं कि v की वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं इक्वेशन वन में, ठीक है। जब हम यहाँ पे v की वैल्यू पुट करेंगे, पुट वैल्यू v, v हमारा क्या है, सरफेस पे कितना potential है, तो यहाँ पे हमारा c इक्वल टू q और यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या है, k q by are, यही है कि नहीं? यहाँ से q से q हमारा कैंसिल हो जाएगा, c की वैल्यू I R by k। अब बताओ k इक्वल टू क्या होता है, k इक्वल टू हमारा होता है वन बाई, अगर ये सारी चीजें हम एयर या वैक्यूम के लिए कर रहे हैं तो इसकी परमिटिविटी एप्सिलॉन नॉट है, इसको हमने माना है, अगर मीडियम होगा तो बदल जाएगी, one by four pi epsilon naught, यही होगा कि नहीं? तो चलो यहाँ से जब हम इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो हमारा capacitance क्या आएगा, C equal to R into one by four pi epsilon naught, यही आएगा कि नहीं? तो जब इसको हम ऊपर ले जाएंगे तो हमारा C का वैल्यू निकल के आएगा four pi epsilon naught into R. देखो capacitance किसी स्फीयर की कितनी होगी हमने यहां से निकाल लिया, C equal to four pi epsilon naught into R. ये किसके लिए आया है, स्फेरिकल कंडक्टर के लिए। यहाँ पे हम लिखते हैं क्या हमने निकाला, C equal to four pi. देखो एग्जाम में यार दो नंबर के आपके बोर्ड में ना डिराइव करने के लिए बोलता है, बोलो इसमें कुछ है, हम तो ऑलरेडी चीजें ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं, बस वैल्यू पुट करना है। अब मुझे ये बताओ, आपसे पूछता है कि जो स्फेरिकल है ये किस किस पैरामीटर पे डिपेंड कर रहा है, आप बोलो यार capacitance है एक तो इसके रेडियस पे डिपेंड कर रहा है कि अगर हम रेडियस इंक्रीज करेंगे तो इसकी capacitance इंक्रीज होगी, होगी कि नहीं? देखो ना सी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आर है और एप्सिलॉन हमारा क्या है, एप्सिलॉन हमारा क्या है, परमिटिविटी है, हमने एयर या वैक्यूम के लिए लिए है, लेकिन इसको हम किसी मीडियम में ले जाएंगे तो हमारा क्या होगा, चेंज हो जाएगा। तो जो हमारा सी है, सी किस पे किस पे डिपेंड कर रहा है, C depends upon dimensions sphere की कितनी है, इसकी डायमेंशन जो हमारा रेडियस है, आप बोलो कुछ भी डाउट, और किस पे डिपेंड कर रहा है, इसके मीडियम पर, फोर पाई तो कांस्टेंट है। देखो फार्मूले का पोस्टमार्टम <laughs> करना सीखिए कि क्वेश्चन अगर देखो सब कुछ कांस्टेंट करके आपको बोले कि दो स्फीयर है, एक का रेडियस है, एक का रेडियस है 0.5 सेंटीमीटर और उसकी capacitance है 0.2 माइक्रोफैरेड, एक और रेडियस देके आपसे पूछे तो निकाल लोगे कि नहीं, ये टर्म कांस्टेंट करके C one by C two equal to R one by R two, समझ में आया कि नहीं? ये सब उसी लिए मैं आपको बता रहा हूं।
या अगर मीडियम चेंज करें उसकी परमिटिविटी तो भी आप निकाल लोगे capacitance पे क्या असर होगा। बोलो समझ में आया कि नहीं ये चीजें? इतनी चीजें हुई हमारी spherical capacitor के बारे में। अब यार ये तो हमने बना लिया, लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई कि अगर हमें एक कूलाम चार्ज स्टोर करना है, हमारा potential मानो एक वोल्ट है, तो कितना बड़ा स्फीयर बनेगा आप देखना चाहोगे? आओ देखते हैं, उसी को चेक करते हैं, आपको खुद समझ में आ जाएगा इसमें प्रॉब्लम क्या आई। अभी हम क्या चाहते हैं कि एक फैरेड मानो चलो स्टोर करना चाहिए। अभी हम रेडियस एक मीटर देके देखते हैं, अगर हम एक मीटर का स्फीयर लें, एक मीटर पता है ना इतना होना जो होता है, आप लोग वायर या सब लेने जाते होगे देखता है, आर इक्वल टू वन मीटर देके आपसे पूछे कि फाइंड इट्स capacitance, कितना capacitance होगा, फिर हम देखते हैं कि हमारा बैड है कि गुड है, यहाँ से आपको समझ में आ जाएगा। तो चलो इसका सोल्यूशंस लेते हैं। capacitance हमें बहुत अच्छे से याद है, अब भी सर आपने बताया four pi epsilon naught into R, हमें फोर पाई एप्सिलॉन not ये सब वैल्यू पता है। वन बाई कितना आ जाएगा, इसकी वैल्यू सी इक्वल टू हमारा निकल के आएगा one by nine into ten के पावर नाइन, आर कितना है एक मीटर, तो चलो हम ऊपर नीचे टेन का मल्टीप्लाई कर देते हैं, टेन बाई नाइन, नीचे हमारा टेन के पावर मल्टीप्लाई किए हैं तो टेन के पावर टेन हो जाएगा। अब टेन में नाइन का भाग देंगे तो हमारा सी इक्वल टू जो निकल के आएगी वैल्यू कितनी निकल के आएगी, one point one into ten के पावर नाइन है, ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा, सॉरी टेन है ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा, माइनस टेन फैरेड। बोलो कुछ भी डाउट तो आप मुझे बताओ ये क्या है यार। देखो इसकी जनरल मीनिंग यहाँ पे हम समझते हैं, जो हमारा सी इक्वल टू निकल के आया है आपको समझ में आ जाएगा बैड क्यों है, टेन के पावर माइनस टेन, इसकी यूनिट क्या है, कूलाम पर यूनिट वोल्ट। अरे हमारा तो <laughs> यार टारगेट था कि हम ज्यादा से ज्यादा चार्ज स्टोर कराएँ और वोल्टेज कम से कम हो। अगर हमारा वोल्टेज एक इंक्रीज हो रहा है तो चार्ज देख रहे हो कितना छोटू सा, one point one into ten की पावर माइनस टेन। अगर इसको हम माइक्रो कूलाम में भी दें तो देखो कितना छोटा सा होगा, C equal to one point one. अगर हम माइक्रो कूलाम में दें तो टेन के पावर फिर भी माइनस फोर माइक्रो कूलाम। अरे बाप रे ये क्या हो गया, हम तो चाहते थे कि <laughs> ज्यादा से ज्यादा चार्ज स्टोर करा सके और वोल्टेज में कम से कम वो वोल्टेज एक चेंज करें, चार्ज इमेजिन करो कितना छोटा सा हो रहा है। तो जिसके कारण इसको हम क्या बोले कि ये हमारा सही capacitance, हम स्फेरिकल को नहीं यूज करेंगे। इसके बाद हमारी डिफरेंट डिफरेंट अलग पैरेलल प्लेट और वो सब निकल के आई है। पहले बताओ इसका मतलब समझ में आया कि नहीं? capacitance क्या होता है कि एक कूलाम चार्ज स्टोर करने में हमें कितना potential चेंज होगा, उसी को उसका capacitance बोलते थे। तो यहाँ हमारा टारगेट था वोल्टेज में कम से कम चेंजेज आए और हम चार्ज बहुत ज्यादा स्टोर कर सके, लेकिन यहाँ तो एकदम उल्टा हो गया।
समझ में आया कि नहीं? एक और एग्जांपल लेते हैं कि अगर हमें एक फैरेड हम स्टोर करना हो, क्यों मैंने बोला कि इसकी यूनिट बहुत छोटी लेते हैं, उसको भी यहाँ पे समझते हैं। एग्जाम्पल टू लेते हैं। अभी हम ये सोचते हैं कि जो हमारा capacitance है, हमारी capacitance कितनी हो जाए, एक फैरेड हो जाए, एक फैरेड। तो आप मुझे बताओ कि कितना बड़ा स्पेयर बनाना पड़ेगा, रेडियस उसकी बताओ स्पेयर की। चलो वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई करो। अरे यार जो वैल्यू दी है वहां ये पुट करके देखो ना, आपको समझ में आएगा। चलो मैं करूं, देखो आप सॉल्व करना मेरे साथ हैबिट डालिए, आप देखोगे यहाँ से बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट निकल के आने वाला है। सी इक्वल टू क्या होता है, four pi epsilon naught into R. Air के लिए बातें हो रही हैं, हमसे रेडियस चाहिए। सी की वैल्यू कितनी है, one farad by four pi into epsilon naught. One by four pi epsilon naught की वैल्यू कितनी होती है, नाइन इंटू टेन के पावर नाइन मीटर। अरे बाप रे, क्या हो गया, एक फैरेड आप स्टोर करने के लिए इतना और इतना बड़ा स्पेयर इमेजिन कर पा रहे हो। अरे यार आपके अर्थ की रेडियस कितनी होती है, चौसठ सौ किलोमीटर। चलो इसको हम किलोमीटर में ले लेते हैं, नाइन इंटू टेन के पावर सिक्स किलोमीटर। आपको <laughs> बोलोगे अच्छा, हम बोलोगे हमको एक फैरेड स्टोर करना है, अच्छा अच्छा चलो चलो हम इतना टेम्पू इतना टक, अरे अरे धरती से भी बड़ा आ गया है, क्या ये पॉसिबल है, बोलो ये बनाना। तो यहाँ पे आपके अर्थ की रेडियस कितनी होती है, बोलो ना, अर्थ की जो हमारी रेडियस होती है, अर्थ की रेडियस, जो हमारा अर्थ का रेडियस होता है वो हमारा अप्रॉक्स चौसठ सौ किलोमीटर होता है, मतलब 6.4 इंटू टेन की पावर थ्री किलोमीटर होती है कि नहीं। और ये स्पेयर जो हम बना रहे हैं नाइन इंटू टेन के पावर सिक्स किलोमीटर, क्या ये पॉसिबल है, बोलो बनाना? नहीं पॉसिबल है। तो जिसके कारण इसको स्किप किया गया और इसीलिए हम जो हमारा capacitance है उसकी हम कौन सी यूनिट लेके आए, उसकी हम लेके आए स्मॉलर यूनिट। एक फैरेड देख रहे हो कितना बड़ा गोला बनाना पड़ेगा, इसलिए माइक्रो फैरेड, पीको फैरेड वो सब यूज होती हैं। माइक्रो फैरेड, पीको फैरेड, समझ में आया कि नहीं? अगर आपको कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट आपको क्लियर हो जाएगा। बोलो फील आया कि नहीं? एक फैरेड स्टोर करने के लिए इतना बड़ा गोला जो धरती पे ही नहीं एग्जिस्ट करेगा उससे भी बड़ा, तो कहां से आप बना पाओगे? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। यही सब डिसएडवांटेज थी जिसके कारण हमने स्फेरिकल, जो हमारा spherical capacitor था उसको हटा दिया गया, एक नया Capacitor आया पैरेलल प्लेट Capacitor, उसको हम अभी आगे देखेंगे। लेकिन उसके पहले हम देख लेते हैं कि Capacitor में हमारी एनर्जी कितनी स्टोर होती है किसी भी जनरल Capacitor के लिए। अभी हम स्फीयर के लिए लेके देखते हैं, ये सब पे वैलिड होगी, ठीक है। तो चलो हम शुरू करते हैं।
कोई Capacitor है, कितनी एनर्जी वो स्टोर कर रहा है, जब हम मोटर चलाने के लिए नहीं दे रहे हैं कि लो भैया बटन दबाया तुरंत तो सटाक से पावर देके हट गया करंट, तो कैसे स्टोर हो रहा है, कितना कर सकता है, हर चीज की एक लिमिट होती है ना। आप बोलते हो भाई लिमिट में रहो, तो ऐसे ही Capacitor की भी एक लिमिट होगी, कितनी एनर्जी हम लेंगे, उससे ज्यादा एनर्जी दोगे तो हम गारंटी नहीं लेंगे, ठीक है। I hope आपको मजा आ रहा है ना, समझ में आ गया होगा। तो चलो इस फार्मूले को देखते हैं। ये हम स्फेरिकल के लिए बातें कर रहे हैं, इससे एक जनरल टर्म में डिफाइन करेंगे। मान लेते हैं ये हमारा एक स्फीयर है, इस पे अभी हमने कितना चार्ज है, ये हमारा है क्यू, क्यू चार्ज है जो इसके सरफेस पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। बोलो समझ में आया कि नहीं? अगर चार्ज क्यू है तो potential हमारा कितना आएगा, potential हमारा भी आएगा कि नहीं? तो यार इसकी हमें एनर्जी निकालनी है, हम कैसे निकालें, हम तो कंफ्यूज हो गए, अरे अरे अब हम क्या करें। तुरंत हमारे दिमाग में आया, अच्छा हम तो इन्हीं सब प्रॉब्लम के लिए तो electric potential स्टडी किए थे कि जैसे ये सब सीन आएगी तो हम ये मान लेंगे कि यहाँ अभी कुछ भी नहीं है, यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं है, जो ये चार्ज आए ना मान लेंगे कुछ नहीं है, सारे चार्ज को हम ले जाके रख देंगे अनंत पे, ठीक है। फिर एक छोटे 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 चार्ज को लाके यहाँ पे रखेंगे, तो कुछ काम करना होगा और वही काम जो होगा वो किसमें स्टोर होगा, वही काम हमारा potential एनर्जी में स्टोर होगा। बोलो समझ में आया कि नहीं? तो हम क्या करते हैं, आपको फिर से समझाने के लिए मैं इसको बनाता हूं, ठीक है। इसको यहाँ पे बनाते हैं, छोटू सा ही बनाए, समझ में आ रहा है ना? देखो कुछ भी डाउट हो यार आप बोलना, क्योंकि जब तक आप बोलोगे नहीं ना चीजें समझ में नहीं आएंगी कि आपको आ रही हैं कि नहीं। कलर वही रखते नहीं तो बहुत लोग कमेंट करेंगे सर आपने <laughs> कलर ही Capacitor ही क्यों बदल दिया। ये है हमारा Capacitor. इस पे यार हमें ओहो गोला नहीं बना, फिर से बनाते हैं, हमारी मर्जी, हम तो फिर से कर देंगे, गलत होगा। ये हुआ हमारा Capacitor. अभी हम मान लेते हैं इस पे कोई भी चार्ज नहीं है, सारे चार्जेस को हमने कहाँ पे भेज दिया, बोला भाई तुम यहाँ से चले जाओ अनंत पे। सबको हमने पूरे चार्ज को जो क्यू था अनंत पे एकदम छोटे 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 पार्ट में रख दिया है। मानते हो एकदम छोटे छोटे पार्ट डी क्यू में रख दिया है। यहाँ से हम डी क्यू को लाएंगे, एक बार में काम करेंगे डी डब्ल्यू, इसको यहाँ पे रखेंगे, फिर जाएंगे, फिर यहाँ से लेके आएंगे, ऐसे ही सारे चार्ज को छोटे छोटे हम इसके सरफेस पे लाके रख देंगे। और एक बार जब लाके रख रहे हैं, हमें कुछ ना कुछ काम तो करना पड़ रहा होगा, वो काम कौन कर रहा है बोलो। अगर हम एक डी क्यू को यहाँ से लेके आए, अभी डी क्यू हमारा कहाँ पे पड़ा हुआ था, अनंत पे, बोला हम तो अनंत पे आराम से थे, इसको मैंने उठा के लाके इसके सरफेस पे रख दिया।
जब यहाँ पे रखा कुछ ना कुछ तो हमें काम करना होगा। ये काम किसने किया है? एक्सटर्नल एजेंट ने किया है। किसके अगेंस्ट में? इलेक्ट्रोस्टैटिक के अगेंस्ट में। ये सारी चीजें potential में मैंने ऑलरेडी बताया था। ऐसे इसके पूरे सरफेस में D Q D Q D Q ला के क्यू रख दूंगा कि नहीं? बोलो, रख दूंगा कि नहीं? तो हम ये सब कर क्यों रहे हैं? क्योंकि एक पॉइंट पे हमारा potential भी इन्फिनिटी क्या होगा? जीरो होगा। इसीलिए हम ये जुगाड़ लगा रहे हैं कि हम ऐसा करें कि एक टर्म हमारा निपट जाए, उसकी कोई वैल्यू ही ना रहे। तो यहाँ से हम एक चीज देखें कि अभी हमारा कुछ भी चीजें नहीं हो रही थी, क्या था? कुछ नहीं, ये चार्ज वार्ज कुछ नहीं आया था। तो जब एट इनिशियल में था, ये चार्ज नहीं आया था, तो हम उसको क्या मान रहे? Work done by external agent. तो उस समय हमारा जो टाइम था टी इक्वल टू जीरो, तो हम सारा चार्ज हमारा कहाँ था? अनंत पे। तो ये जो हमारा स्फीयर है, इस पे चार्ज कितना था? इस पे चार्ज था हमारा जीरो। अरे यार, जब हमारा अभी देखो सारे चार्ज को अनंत पे रखे हैं, ला नहीं रहे हैं, तो हमारा टी इक्वल टू जीरो पे हमारा इस स्फीयर पे चार्ज कितना है? जीरो। और जब चार्ज जीरो है तो भी हमारी कितनी होगी potential? भी भी हमारा स्फीयर पे है जीरो। यहां से यार सी इक्वल टू हमारा क्या निकल के आया है? क्यू बाई we है कि नहीं? तो मैं V equal to Q by C कर सकता हूं कि नहीं? बिल्कुल कर सकता हूं। इसे हम यहाँ पे यूज करेंगे। अब फिर मैं मान लेते हैं एक सर्टेन टाइम, मानो मैं बहुत सारे चार्ज रखे, मैं दो मिनट, चार मिनट, पांच मिनट, किसी भी एक जनरल टाइम पे ले लेता हूं। मान लेता हूं हम एक टाइम टी पे आ गए हैं, टी इक्वल टू टी पे। अब जो हम चार्ज लेके आ रहे थे क्यू इक्वल टू हम मान लेते हैं कौन सा चार्ज लाए हैं, क्यू चार्ज लेके आए हैं। और अगर क्यू चार्ज लेके आए हैं तो potential हमारा कितना होगा? क्यू बाई उसका capacitance. capacitance में तो कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। बोलो ये समझ में आया कि नहीं? अब ऐसे ऐसे करते करते बहुत टाइम बीत गया, बहुत ज्यादा टाइम। तो हमारा टाइम मान लेते हैं कितना हो गया, एक टी है ना, टाइम हम मान लेते हैं हमारा हो गया अनंत। जब हमारा अनंत टाइम हो गया, तो हमारा जब अनंत टाइम हो गया तो मैंने धीरे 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 करके सारे चार्ज को इसके सरफेस पे ला दिया होगा नहीं? तो जितने चार्ज हमारे अनंत पे थे सबको ला के मैंने इस स्फीयर के सेल पे डाल दिया, जो यहाँ क्यू था। देखो जुगाड़ लगाया, काम हो गया कि नहीं? ऐसे ही आपको सोचना है। तो हमारा सारा चार्ज जब टी इक्वल टू इन्फिनाइट होगा उसके सरफेस पे आ गया। और अब जो potential आई है वो क्या निकल के आई है? V equal to charge by capacitance. बोलो ये समझ में आया कि नहीं? अब यार ये सब जो इसको लाने में कार्य किया गया है, यही कार्य तो इसके potential एनर्जी में स्टोर होगा कि नहीं? बिल्कुल वही होगा। ये हमने ऑलरेडी potential में स्टडी किया था, यहाँ पे फिर से लिख देता हूं। जो इन सब चार्ज को हम अनंत पे जाके बार बार लेके आ रहे हैं, work done by काम कौन कर रहा है? एक्सटर्नल एजेंट। देखो अच्छे से समझिए, थोड़ा मैं टाइम देके एकदम डिटेल में आपको कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूं ताकि फील आ जाए कि चीजें हो क्या रहे हैं। फ्यूचर में जब भी क्वेश्चन आए आप क्वेश्चन बना सको। एक बार कॉन्सेप्ट सीख जाओ ना, to bring each D Q, एकदम छोटे छोटे डी क्यू को हमने लेके आया है। ईच डी क्यू एलिमेंट कहां से लेके आए हैं बोलो? सबको तो हमने अनंत पे भेज दिया था। इन्फिनाइट लिखो या अनंत, एलिमेंट फ्रॉम इन्फिनाइट से लेके हम आए हैं। यहाँ पे फ्रॉम लगा देते हैं, नहीं तो आप बोलोगे सर ये कहाँ से टपक पड़े हैं। सबको हमने अनंत पे रखा था, वहां से लेके आए हैं टू this sphere, sphere पे लेके आए हैं। स्फीयर पे लेके आओगे सारे चार्ज कहाँ पे चले जाएंगे? उसके सरफेस पे। जब इसको हम लेके आए तो हमारा क्या काम हुआ? जो हमारे ये सब कार्य किए गए हैं, ये सब जो कार्य किया गया है स्टोर कहाँ पे हो रहा है? यही कार्य हमारा potential एनर्जी में स्टोर्ड होगा। यही कार्य, ये अनंत मत समझ लेना, जो कार्य किया गया है stored in form of potential energy. समझ में आया कि नहीं? देखो हमने कैसे दिमाग लगाया, जुगाड़ लगाया, अपना काम हो गया। अब कुछ नहीं है, एकदम बेसिक सा मैथमेटिक्स है। मेन है आपको फंडामेंटल समझना। अभी बताओ मैं डायरेक्ट मैथमेटिक्स में आपको ये सब दिखा देता तो क्या ये फील आती कि कैसे कैसे हमने चार्ज लिया है, क्या किया। ये सब मैंने वहां पे जब आपको सिखा रहा था ये सब चीजें इसीलिए किया था, जो potential इलेक्ट्रिक फील्ड, क्योंकि आगे जैसे जैसे चैप्टर आएंगे ना ये सब सारी चीजें उस पर कोरिलेट होंगी। तो चलो अब हम वर्क, अगर हम वर्क डन निकाल लेंगे, वही वर्क डन हमारा एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो रही है, हमारा काम हो जाएगा जो हमसे पूछा था। तो चलो हम निकालते हैं, क्या करते हैं, जो हमारा वर्क डन है लिखते हैं। वर्क डन किसको ला रहे हैं? वर्क डन टू ब्रिंग, बोलो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि नहीं? Work done to bring D Q, देखो अच्छे से समझो क्योंकि अच्छे क्वेश्चन आएंगे ना, कॉन्सेप्ट नहीं आपका क्लियर रहेगा नहीं बना पाओगे, इसलिए अच्छे से सीखिए। और आपको जानते ही हो आप लोग कि यहाँ पे क्या सिखाया जाता है, क्या सिखाया जाता है बोलो। यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्चुअल लर्निंग, न कि रट्टा मरवाया जाता है। जब इसके सरफेस पे लाएं चार्ज क्यू, potential भी और इसकी capacitance है स्फीयर की सी, हमको इसका वर्क डन निकालना है। तो यार वर्क डन हम कैसे लिखेंगे बोलो? अगर हमारा यहाँ पे potential और इसके बीच का डिफरेंस ले लें, जो कार्य किया गया है वही होगा नहीं, इसको लाने में हम मान लेते हैं एकदम छोटू सा कार्य किया गया है डी डब्ल्यू। ये काम कौन कर रहा है? हमारा एक्सटर्नल एजेंट कर रहा है। और किसको लेके आ रहे हैं? डी क्यू। तो potential की हमारी डेफिनेशन क्या थी? फाइनल। इसके सरफेस पे मान लेते हैं आके हमारा potential कितना हो जा रहा है, भी, जब चार्ज आ गया है इसी टाइम पे। तो यहाँ पे मैं v माइनस भी इन्फिनिटी लेके किसको आए हैं, एकदम छोटू सा चार्ज को लाने में छोटू सा काम हुआ है डी डब्ल्यू, जिसको लेके आए हैं उसी से इसको डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ से भी इन्फिनिटी हमने तो इसीलिए तो अनंत पे भेजा था, ये तो हमारा जीरो हो जाएगा। तो हमारा D W V equal to D W by D Q. ये डी डब्ल्यू इक्वल टू हमारा क्या निकल के आएगा, वी डी क्यू। देखो कितना इजीली हमने ये रिलेशंस डेवलप कर लिया। अब हमसे जितना भी चार्ज पूछे तो हमको एक को लाने में किया गया है, अब ऐसे सारे चार्ज को लेके आया गया है तो कितना काम किया गया होगा, सबका सम। और जैसे ही सम करना हो कौन से आते हैं, हमें एक्सटर्नल एजेंट, ये सब आप लिख लोगे ना, इन्फिनाइट टू सरफेस, यहाँ पे इन्फिनाइट से हम सरफेस पे ला रहे हैं एक्सटर्नल एजेंट, बार बार नहीं लिखना है, आप इसको समझ लीजिए। तो जो हमारा एक्सटर्नल एजेंट वर्क कर रहा है क्या होगा, इस सारे वर्क को हम सम करेंगे तो दोनों साइड जब हम इंटीग्रेशन लेंगे v equal to क्या निकल के आएगा, देखो यहाँ पे किसी जनरल टर्म के लिए अगर हम बात करें एक रैंडम टाइम टी के लिए तो q by सी यही निकल के आएगा ना। तो यहाँ पे मैं v की वैल्यू पुट करूं, चलो v की वैल्यू पुट कर देते हैं। V की वैल्यू हमारी है Q by C into D Q, बोलो। और चार्ज हमारा शुरू में कितना था, जीरो, और जब कुछ टाइम बाद चार्ज हमारा कितना हो जा रहा है, Q। शुरू में हमने जीरो काम किया था, बाद में हमने काम W किया, इसलिए W एक्सटर्नल लिखे। बोलो अगर किसी को कुछ भी यहाँ पे डाउट हो, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए यहाँ पे हम इसका एक्सटेंशन और करते हैं। तो यहाँ पे वर्क डन हमारा कितना होगा, जब इसका आप इंटीग्रेशन लोगे तो बोलो कांस्टेंट क्या है यहाँ पे, यहाँ पे देखो जो हमारा एक capacitance सी है, ये एक मटेरियल की प्रॉपर्टी क्या है, कांस्टेंट रहने वाली है, चार्ज ही तो है। मानो टी पे हम पांच कूलाम लेके आए, फिर दो मिनट बाद दो कूलाम लेके आए, तो कंटिन्यूअस हमारा चार्ज क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो यहाँ से हम वन बाई सी को बाहर ले लेते हैं, इंटीग्रेशन जीरो से Q into Q D Q. तो कितना इजी, क्यू डी क्यू का हमारा क्या होगा, Q square by two. Integration सबको आता होगा, जिसको नहीं आता है जाके मैथमेटिकल का मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है बेसिक मैथमेटिक्स फॉर फिजिक्स, उसको देखिए आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। Zero into Q, upper limit minus lower limit करेंगे तो जीरो आ जाएगा। जो हमारा वर्क डन एक्सटर्नल निकल के आएगा, ये हमारा निकल के आएगा Q square divided by two C. तो जो पूरे चार्ज को इसके सरफेस पे लाने पे कार्य किया गया है, कितना किया गया है, Q square by two C. और यही काम हमारा कहाँ स्टोर होगा, इसके potential एनर्जी में। तो जो हमारा इसकी potential energy, change in potential energy होती है ना, potential एनर्जी तो सिंगल के लिए होती नहीं। तो जो हमारा, एक मिनट पेन फंस रहा है, जो हमारा डेल्टा यू आएगा, ये हमारा क्या आएगा, माइनस डब्ल्यू, हमने potential में डिस्कस किया था। ये किसके लिए आता था, इलेक्ट्रिक फोर्स के कारण जो कार्य किया जाता था वो निगेटिव में आता था, equal to plus W external agent, यही करते थे ना। तो यहाँ से बोलो मैं जो potential एनर्जी आई है इनिशियल में कितनी आई है, यहाँ से U final minus U initial equal to हमारा work done by external agent यहाँ पे है ना, इसकी वैल्यू निकल के आई है Q square by two C और you initial अनंत पे potential कितना होता है? ज़ीरो। तो जो यहाँ से हमारा potential एनर्जी फाइनल निकल के आई है Capacitor की, वो हमारा निकल के आया है U equal to Q square divided by two C किसी भी जनरल टर्म के लिए। समझ में आया कि नहीं? अब चाहे स्फेरिकल कुछ भी शेप दे के पूछे आप सी capacitance लगाना, आपको वैल्यू निकल आएगी कि नहीं? बोलो, ये समझ में आया कि नहीं? अब जो हमने स्फेरिकल के लिए लिया किया था उसको निकालते हैं। तो स्फेरिकल के लिए कुछ नहीं करना है यार, एनर्जी स्टोर्ड इन स्फीयर, तो हमें क्या करना है, यहाँ सी की capacitance की वैल्यू डालो, जिसकी एनर्जी चाहिए आपको मिल जाएगी। तो चलो यहाँ पे वैल्यू डालते हैं, फिर अलग अलग इसके टर्म है उसको डिफाइन करेंगे। तो जो हमारा है क्या है, एनर्जी स्टोर्ड इन Capacitor, वो तो हमने निकाल लिया है। ये हमारा स्फेरिकल जो Capacitor है उसके लिए कितना आएगा वो हम देखते हैं। बोलो समझ में आया कि नहीं? स्फीयर के लिए capacitance क्या होता है, four pi epsilon naught into R, यही होता है। तो यहाँ पे हम इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं, U equal to Q square divided by two into C, C की वैल्यू है four pi into epsilon naught into R. तो जो हमारा potential एनर्जी निकल के आया है, ये निकल के आई है Q square by four into two eight pi epsilon naught into R. ये spherical capacitor में कितनी एनर्जी स्टोर होगी, यहाँ रेडियस की वैल्यू आप पुट करोगे, आपको ये सारा टर्म मिल जाएगा, हमसे कुछ भी पूछे। बोलो ये समझ में आया कि नहीं? तो ये रहा हमारा जनरल मीनिंग। कभी-कभी क्या होता है ना कि समटाइम्स जो, अब हम एक अलग केस ले रहे हैं, कभी-कभी क्या होता है कि जो capacitance अपने को दिया रहता है वो किसके किसके टर्म में दिया रहता है, आपको जो potential एनर्जी ये सब निकालनी होती है, वर्क डन potential एनर्जी में स्टोर होता है। कभी-कभी क्या करता है ना, आपको potential भी दे देगा और सी दे देगा, आपसे बोलेगा कि आपको क्या निकालना है, इसकी potential एनर्जी। तो हम कैसे निकालेंगे, जो हमारा u आया है, u equal to क्या है, Q square by two C. तो आप अपने को क्वेश्चन में potential और C दे देगा, मानो दे देगा दो वोल्ट तीन वोल्ट कुछ भी, और चार्ज की कुछ वैल्यू दे देगी। तो यहाँ से मैं Q equal to जो हमारा capacitance का था, C equal to क्या होता है, Q by V होता है कि नहीं। यहाँ से मैं Q equal to C भी लिख सकता हूँ कि नहीं, बिल्कुल लिख सकता हूँ। इसकी वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं, यहाँ पे जब पुट करेंगे तो क्या निकल के आएगा, हाफ Q की value C square into V square divided by C, एक C से एक C cancel हो गया, जो हमारी potential एनर्जी निकल के आई है हाफ सी भी स्क्वायर, एक जनरल टर्म जो हाफ एम we square जैसा है, बोलो किसी भी टर्म में देगा, बस उसको यार घुमाना है, हमसे कुछ भी पूछे फंडामेंटल कॉन्सेप्ट याद रखिए, आप आसानी से कर लोगे। कभी-कभी क्या करता है ना, उस भी और सी में न देके तीसरे टर्म में दे देता है, in terms of Q and V. अगर क्यू एंड we के टर्म में दे और आपसे potential एनर्जी पूछे तो आप कैसे निकालोगे बोलो? तो यहाँ पे क्यू को आप किसी एक को कन्वर्ट कर देने का, किसको कन्वर्ट करोगे आप बोलो, जिसको बोलो उसको कन्वर्ट कर देते हैं। जब इसको हम कन्वर्ट करके सॉल्व करेंगे, u equal to निकल के आएगा half into Q into V। अगर आपको नहीं समझ में आया है, आप यहाँ पे c की वैल्यू आप q by we रखिए, तो q square by Q by V, तो q से q नहीं समझ में आया, कर दूं, चलो कर ही देता हूं यार। यहाँ पे आप देखो q की वैल्यू क्या है हमारा, q की वैल्यू है c into we, हमें q की वैल्यू चाहिए, तो यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूं, इसके लिए u equal to half, यही कर रहा हूं ना। आप बोलो हमें क्वेश्चन में q और v दिया रहेगा तो हमें किसको एलिमिनेट करना है, C, C equal to Q by V। तो यहाँ पे मैं इसकी वैल्यू पुट करता हूँ, half into Q square divided by C की वैल्यू क्या है, Q into V। यही होगा, एक Q से एक Q cancel होगा, Q equal to V ऊपर जाएगा, half into Q into V, वही तो यहाँ पे लिखा हूँ। बोलो क्वेश्चन में कुछ भी देगा आप कर लोगे कि नहीं, और यही फंडामेंटल है, आगे आप देखना इसी पे सारे क्वेश्चन बनेंगे। I hope आपको ये चीजें समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। अब चलो समझते हैं कि हमारी क्या प्रॉब्लम्स spherical capacitor में आई जिसके कारण हमें दूसरे पैरेलल प्लेट पे शिफ्ट होना पड़ा। तो पहला तो यार यही था जो हमने देखा, आपने देखा ना कि एक फैरेड स्टोर करने के लिए हमें कितना बड़ा स्पेयर चाहिए और इसकी capacitance कितना लो आती है अगर एक मीटर का हम स्पेयर बनाएंगे। अब फैन में आप एक मीटर का अगर Capacitor ही लगा दोगे तो फैन कैसे चलेगा, <laughs> ठीक है। तो क्या है कि पहला प्रॉब्लम जो था वेरी वेरी लो capacitance था, इसका capacitance जो था वेरी लो capacitance. सी क्या है, capacitance. Capacitance का मीनिंग पता है ना, इसका हमने अभी देखा था क्या होता था, अगर हमारा एक मीटर रेडियस का हमने Capacitor बनाया तो जो चार्ज स्टोरेज आया था कितना आया था, अप्रॉक्स 1.1 इंटू टेन के पावर माइनस टेन फैरेड, या इसी को कूलाम पर वोल्ट। देखो एक वोल्ट बढ़ जाएगा और इतना छोटू सा चार्ज स्टोर हो रहा था। बोलो समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। दूसरा जो सबसे मेजर प्रॉब्लम था, ये जब आप वान डी ग्राफ जनरेटर और कोरोना डिस्चार्ज, वो कोरोना नहीं जो आया था, कोरोना डिस्चार्ज होता है उसको हम आगे डिस्कस करेंगे, अभी जस्ट आप समझिए। दूसरा प्रॉब्लम आया कोरोना डिस्चार्ज, जो इसकी एनर्जी लॉस होती थी। मानो ये हमारा एक स्फेरिकल क्या है, Capacitor, इसके सरफेस पे हमारा सारा चार्ज है, इसकी रेडियस कितनी थी? आर। तो यहाँ से इसके रेडियल इलेक्ट्रिक फील्ड लाइनें जाएंगी कि नहीं? यहाँ से हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइनें गई, सब इसके रेडियल हमारी क्या जाएंगी? Infinite number of electric field लाइनें निकलेंगी, जिसके कारण हमारा क्या होगा? एनर्जी का कंटिन्यूअस लॉस होगा। यहाँ तो कोई एनर्जी का बाउंडेशन ही नहीं है, बोलो एनर्जी बाउंडेड है, यहाँ पे कुछ लॉस होगा, यहाँ पे कुछ, अगर यहाँ पे कोई इसके सराउंडिंग, अभी हम मानो यहाँ पे इसके सरफेस पे पूरा प्लस प्लस रख दिए हैं, ठीक। अब इसके सराउंडिंग में मैं कोई माइनस यहाँ पे रख दूं, यहाँ पे अगर मैं माइनस क्यू रख दूं तो ये क्या करेगा, इसको रिपेल करने में अपनी एनर्जी गंवाएगा। और हम यही चाहते हैं कि एनर्जी हमारा कम से कम जाए, एनर्जी ज्यादा रिपेल ना हो। अगर इसी तरह हम यहाँ माइनस क्यू रख दे, ये वाला इसको रिपेल करेगा तो हमारा एनर्जी कोई बाउंडेड ही नहीं है, जिसके कारण इसको क्या किया गया, डिस्चार्ज किया। अरे आप देखो ना, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन निकल रही है, एयर के मॉलिक्यूल है, उनका भी कुछ चार्ज है जो पोलराइज हो जाते हैं। पोलराइजेशन पता है ना, हमने जब मेथड ऑफ चार्जिंग देखा तो वहां पोलराइज बताया था कि अगर हमारा कोई एक चार्ज और अनचार्ज बॉडी को लेके आए तो हमारा इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंसी आती थी, जिससे पॉजिटिव पॉजिटिव एक कोने में चले जाते थे, निगेटिव निगेटिव एक, मतलब सेम सेम अपना अलग अलग ग्रुप बना लेते थे पोलराइज होके। याद आया कि नहीं? तो वो प्रॉब्लम यहाँ पे आने लगी कि एनर्जी तो यार हमारा बाउंडेड ही नहीं है। क्या है एनर्जी? ये सेकेंड मेजर प्रॉब्लम थी, एनर्जी is not bounded. यहाँ पे देखो चारों डायरेक्शन में क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड है और हमें नहीं चाहते। एनर्जी is not bounded, ये है हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड। बोलो समझ में आया कि नहीं? I hope आपको ये समझ में आ गई होगी। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट आपको क्लियर हो जाएगा। इसके बाद तीसरा भी आप लिख सकते हो, जो तीसरा था हमारा, अगर हम एक फैरेड के लिए बनाए तो इसका साइज बहुत ज्यादा बनाना होता था, जो पॉसिबल नहीं था। एक फैरेड के लिए यार अर्थ से भी ज्यादा बना स्फीयर बनाना पड़ेगा। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। ये रहा आज का सेशन। कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसा लगा। एकदम बेसिक था। अगर अब कोई आपको कंडेंसर या Capacitor का मीनिंग पूछे, आप बता दोगे कि नहीं? टेंशन मत लो, अभी जो फैन है आप लोग Capacitor नहीं, फैन की स्पीड स्लो हो जाती है, एक और लगा के सीरीज नहीं कर देते, क्यों करते हैं, पावर कैसे चेंज होती है, ये सब अभी हम आगे आने वाले सीरीज पैरेलल वो सब कनेक्शन देखेंगे, स्पीड कैसे। आज जस्ट उसका बेसिक ओवरव्यू था, क्या काम होता था उसको स्टार्ट करने के लिए, इसके बाद वो हट जाएगा। इसका एक और एग्जांपल, आपने वो कैमरा देखा होगा ना, जब आप छोटे थे फोटो खिंचाने जाते थे, याद आया? तो जब वो कैमरा होता था, मारता था, एक इतना तेज लाइट जलती थी, उस लाइट को जलाने के लिए बहुत हाई करंट चाहिए होता है, और उसमें एक यार पेंसिल जैसी बैटरी लगी होती थी, बैटरी कितना 2.5 वोल्ट 3 वोल्ट इतने पॉइंट की बैटरी है, कितना ही करंट देगी। तो वहां पे हमारा Capacitor लगा होता था। जब हम बटन दबाते थे तो एनर्जी हमें कमन देता था, वो चार्ज हमें Capacitor फ्लो कराता था, जिससे वो लाइट फ्लैश ऐसे मारती थी और आंखें बंद हो जाती थी। याद आया कि नहीं? तो Capacitor का बहुत बड़ा रोल है, हर जगह पे है, जितनी भी इलेक्ट्रिक डिवाइसेस है सब चल रही हैं। आगे जैसे जैसे सेशन जाएगा आपको एकदम क्लियरिटी आने लगेगी। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। कोई क्वेश्चन कोई क्वेरी है आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, या दूसरा ग्रुप टेलीग्राम है उसका लिंक मैं हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालता हूं, आप वहां पे भी अपनी क्वेरी पोस्ट कीजिए। इसके अलावा अगर आपको ये नोट्स चाहिए टेलीग्राम ग्रुप से आप ये नोट्स डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि सेशन खत्म होने के बाद नोट्स मैं वहां पे पब्लिश कर देता हूँ। ये रहा आज का सेशन। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट हो आप बताइए। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं यहाँ पे आपको पूरी फिजिक्स कवर करने वाला हूँ। तो चलिए इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, रिवाइज करें। Thank you.